आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शरद बाघेला। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने आज नईदिल्ली में चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार प्रदान किए। जल शक्ति मंत्रालय ने राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के लिए संयुक्त विजेताओं सहित 11 श्रेणियों में कुल 41 पुरस्कारों की घोषणा की थी। सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में मध्य प्रदेश को प्रथम पुरस्कार प्रदान किया गया। सर्वश्रेष्ठ जिले की श्रेणी में ओडिशा के गंजम जिले को पुरस्कृत किया गया। तेलंगाना के भद्राद्री कोठागुडेम जिले की जगन्नाथपुरम ग्राम पंचायत को श्रेष्ठ ग्राम पंचायत के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल सुबह 11 बजे आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम में देश और विदेश के लोगों के साथ विचार साझा करेंगे। मासिक रेडियो कार्यक्रम की ये 102वीं कड़ी होगी। ये कार्यक्रम आकाशवाणी, दूरदर्शन और NARENDRAMODI मोबाइल ऐप के समूचे नेटवर्क पर प्रसारित किया जाएगा। आकाशवाणी दूरदर्शन समाचार तथा सूचना और प्रसारण मंत्रालय के यूट्यूब चैनलों पर इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण किया जाएगा। मन की बात कार्यक्रम के हिंदी प्रसारण के तुरंत बाद क्षेत्रीय भाषाओं में भी प्रसारित किया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि बहनों की जिंदगी बदलना मेरी जिंदगी का लक्ष्य है। मध्य प्रदेश में महिला सशक्तिकरण के अद्भुत प्रयास हो रहे हैं। मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना इन्हीं प्रयासों में से एक है। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कल भोपाल स्थित निवास पर स्व सहायता समूह के संकुल स्तरीय संगठनों की अध्यक्षों से संवाद करते हुए कहा कि आजीविका मिशन बहनों की गरीबी दूर करने की दिशा में सशक्त माध्यम बनकर कार्य कर रहा है। मध्य प्रदेश में नौवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को वृहद पैमाने पर जिला मुख्यालयों पर आयोजित किया जाएगा। इनमें विद्यालयों, महाविद्यालयों, पॉलिटेक्निक, आईटीआई समेत शैक्षणिक संस्थाओं और वहां के विद्यार्थियों की भागीदारी सुनिश्चित की जाएगी। सामूहिक योग कार्यक्रम में योग संस्थानों, एनसीसी, एनएसएस, पुलिसकर्मियों, विभिन्न प्रशिक्षण संस्थान, स्वयंसेवी संगठन, औद्योगिक संगठन और आम नागरिकों की भागीदारी सुनिश्चित की जाएगी। सामूहिक योग कार्यक्रम में दूरदर्शन से प्रसारित फिल्म अथवा आयुष मंत्रालय द्वारा तैयार की गई फिल्म का प्रसारण स्थल पर एलईडी के माध्यम से किया जाएगा। प्रदेश में आकाशवाणी से भी कार्यक्रम का प्रसारण किया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने तीन सौ छप्पन नगरीय निकायों में अधोसंरचना से जुड़े विकास कार्यों के लिए विशेष निधि मद से 431 करोड़ छह लाख रुपए की स्वीकृति दी है। नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने बताया कि इस राशि से स्मारकों के निर्माण के साथ शहीदों और महापुरुषों की प्रतिमाएं भी स्थापित की जाएंगी।
सागर में अमर बलिदानी महाराणा प्रताप और नगर पालिका सौंसर में पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की मूर्ति स्थापित की जाएगी। भोपाल में टंटिया मामा, शहीद चंद्रशेखर आज़ाद, शहीद भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु, अमर बलिदानी हेमू कालानी, स्वर्गीय कैलाश सारंग, पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय कैलाश जोशी के प्रतिमा स्थापित होगी। साथ ही भारत माता मंदिर स्मारक भी बनाया जाएगा। नगरीय परिषद माखन नगर में राष्ट्रकवि माखनलाल चतुर्वेदी की प्रतिमा स्थापित होगी। राज्य शासन की औद्योगिक मित्र नीतियों पर केंद्रित एमएसएमई सम्मेलन सोमवार 19 जून को भोपाल में होगा। इसका उद्देश्य रोज़गार सृजन में सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमियों को प्रोत्साहित करना भी है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान समेत सम्मेलन में के मुख्य अतिथि होंगे। केंद्रीय स्वास्थ्य और उर्वरक मंत्री मनसुख मांडविया एवं प्रदेश के एमएसएमई मंत्री ओम प्रकाश सखलेचा भी सम्मेलन में विशेष अतिथि के रूप में शामिल होंगे। उद्योग आयुक्त एवं एमएसएमई विभाग के सचिव पी नरहरि ने बताया कि सम्मेलन में लगभग एक हज़ार सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यम के नव उद्यमी शामिल होंगे। सफल एमएसएमई उद्यमियों को पुरस्कृत करने के साथ ही देश के प्रतिष्ठित संस्थानों के साथ एमओयू भी होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। इंदौर के ग्रामीण हाट बाज़ार में आज से छह दिवसीय दिव्य कला मेला शुरू हो गया है। इस मेले में 20 राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों के करीब 100 दिव्यांग कारीगर, कलाकार और उद्यमी अपने उत्पादों और शिल्प कौशल को प्रदर्शित करेंगे। राज्य सरकार ने शालेय क्रीड़ा प्रतियोगिता में भाग लेने वाले छात्र छात्राओं के दैनिक भत्ते और गणवेश राशि में वृद्धि की है। इस संबंध में स्कूल शिक्षा विभाग ने आदेश जारी कर दिए हैं। नर्मदापुरम ज़िले के ग्राम मिसरोद में आज सुबह खेत में काम करते समय करंट लगने से एक युवती और एक युवक की मौत हो गई। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए अनुमति। नमस्कार।